जय हिंद दोस्तों एंड गुड इवनिंग। तो जैसा कि दोस्तों आप सब अपने स्क्रीन पर देख रहे हो, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 के एनुअल जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके न्यू पैटर्न जो मॉडल पेपर जो आपका आधारित है 2023 के, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट फिजिक्स के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। ये सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई क्वेश्चंस होंगे जो कि 2023 बोर्ड में डायरेक्ट आपको ऐसे देखने को मिलेगा और इसमें कोई भी चेंजेस होने को चांसेस नहीं है 2023 के लिए। और जैसा कि आप सबने ऐसे सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन देखा था, सारे क्वेश्चन इससे आपको मिले थे, उसी तरीके से आपको 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को ऐसे इसमें हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग से बस रिक्वेस्ट है कि 24 से 25 मिनट की वीडियो होगी, वीडियो को पूरा ध्यान से एंड तक देख लीजिएगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। इंस्ट्रक्शन आपको मालूम ही है कि टोटल संख्या जो होगा क्वेश्चंस का वो होगा आपका 66, जिसमें से 42 ऑब्जेक्टिव होंगे, 18 सब्जेक्टिव जो कि शॉर्ट टाइप और बाकी के 6 लॉन्ग। तो इन पे से आपको आंसर देने हैं और जो ऑब्जेक्टिव का जो आंसर देना है 1 से लेकर 42 तक में, जिसमें से 35 का आपको आंसर सही सही देना है। सेक्शन ए आपको ऑब्जेक्टिव होगा, बया-, 1 से 42 तक के क्वेश्चन में आपको ऑब्जेक्टिव के आंसर देने हैं ओ एम आर शीट पर। किस पे देने हैं? ओ एम आर शीट पर, ठीक है। तो 35 में 35 हम लोग ऐसे कोशिश करेंगे इसमें से बनाने का। तो चलिए करते हैं पहले क्वेश्चन से स्टार्ट। तीन तार को जो हम लोग अभी स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ध्यान से वीडियो को पूरा देखिएगा।
समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक प्रतिरोध जो है ना, प्रत्येक का प्रतिरोध अगर तीन ओम है तो पूछा जाए इसकी समतुल्य धारिता क्या होगी। आप लोग लिख के रख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए या क्वेश्चन लीजिए, इस प्रकार का आपका एक नंबर क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। कुछ भी हो जाए आपके 2023 जो एनुअल एग्जाम होने वाला है उसमें एक नंबर ये क्वेश्चन आपको दिलाने वाला है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब आंसर लगाओ। वेरी गुड। देखिए अब सबसे पहले क्वेश्चन समझिए क्या कहा जा रहा है। तीन तार है, अगर तीन तार को कहा जा रहा है कि समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक का जो प्रतिरोध तीन है। अब देखिए आपका तीन तार है, यानी आर वन आपका कितना, प्रत्येक का प्रतिरोध क्या दिया गया तीन ओम, यानी आपका जो है तार जो है तीन तार है, आर वन हो गया, are to हो गया और आर थ्री, और तीनों का प्रतिरोध सेम दिया गया, कितना ओम है, तीन तीन ओम है तीनों का प्रतिरोध, बस हो गया। अब यहां पर कहा आगे क्या कहा जा रहा है, अगर इसको समानांतर क्रम में जोड़ते, समानांतर क्रम में कैसे जोड़ा जाता है आपको पता होगा, आर जो है one by R equivalent, one by R जो है इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्योंकि समानांतर क्रम में जोड़े one by R one plus one by R two plus one by R three. अब सिंपली क्या करना, यहां पर R one R two R three दिया गया है, अब तो यहां से तो बच्चा वाला खेल है। अब बच्चा वाला खेल में अगर पास नहीं करोगे बउआ तो कैसे ये आप लोग खेला एग्जाम में खेलोगे, है ना। तो देखो तीन बट्टा तीन कटेगा तो बचेगा तो एक ही ओम। अब ये बच्चा वाला लॉसो मोसो तो सिखाने की जरूरत पड़ेगा ही नहीं आपको, क्योंकि उतना तो आप लोग ट्वेल्थ के छात्र हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
तीन कैसे होगा बताओ, नाइन ओम कैसे दे रहे हो जवाब, ऐसे गुना थोड़ी करना है आपको। जब भी कहा जाए तीन तार को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है और प्रत्येक का जो है प्रतिरोध अगर तीन ओम दिया जाए और इसकी जो समतुल्य धारिता क्या होगी, तो one by R equivalent equal to क्या होगा, one by R one plus one by R two plus one by R three. क्योंकि यहाँ पर तीन प्रतिरोध दिया गया है तो सिंपली जो है वन, इसको एलसीएम लोगे तो तीन आएगा, one plus one plus one कितना तीन बटा तीन, तो एक बार कट के तो एक ही ओम आएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। I hope सबको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। दूसरा नंबर प्रश्न देखिए बात हो रही है क्या, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है। अब देखिए the value of one electron volt is dash की बात हो रही है, आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। तो देखो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है ना, ये आपका किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है one point six into ten to power minus उन्नीस जूल के बराबर होता है। आंसर की अगर बात की जाए तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही जवाब है। अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है, ओके, अच्छी तरह से याद रखना। वन देखो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान कितना होता है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये होता है one point six into ten to power minus उन्नीस जो है जूल होता है। आप लोग स्टार लगा लीजिए, क्वेश्चन छपेगा आपकी परीक्षा में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन में थ्री। क्वेश्चन में थ्री देखिए आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हुआ, विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता जो होता है इसका मात्रक क्या होगा, तीव्रता का मात्रक क्या होगा। आपके पास चार ऑप्शन चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, तो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता का मात्रक जो होता है ये आपका क्या होता है, वोल्ट प्रति मीटर होता है, वोल्ट प्रति मीटर होता है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर पूछा जाए क्या, विद्युत विभव का मात्रक होता है, यानी इसका यूनिट पूछा जा रहा है क्या होगा। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, इसका मात्रक होता है जूल प्रति जो है कुलाम हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अच्छी तरह से याद कर लीजिए और सभी के सभी स्टूडेंट इतना बढ़िया क्वेश्चन करवा रहा हूं है ना, तो सभी बच्चे लाइक जरूर कर लीजिए और अगर चैनल से नहीं जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है ना बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखो पांचवें नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, देखिए बात तो संधारित्र जो है या आपका संचक का जो है काम क्या होता है, संधारित्र या संचक जो है ना, संचक का पूछा जा रहा है क्या इसका काम क्या होता है। आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है। इसका काम होता है क्या, धारिता को बढ़ाना। क्या होता है, धारिता जो इसको बढ़ाना इसका काम होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, क्वेश्चन नंबर छह। क्वेश्चन नंबर छह पूछा जा रहा है क्या सी वन तथा सी टू धारिता वाले जो है दो संधारित्र को अगर समानांतर क्रम में जोड़ने पर जो है समतुल्य धारिता क्या होगी। जाहिर सी बात अभी जस्ट ऊपर हमने बताया था क्या हुआ, सिंपल सा जोड़ना है तो यानी सी वन प्लस क्या हुआ सी टू हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर छह का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल ही सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है।
अब आंसर को इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बात हो रही क्या, इनमें कौन जो है सदिश है? आवेश आपका सदिश है या धारिता सदिश है या विद्युत तीव्रता सदिश है या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न देखिए आंसर को इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? सदिश की बात हो रही है ना, तो सदिश आपका क्या है, विद्युत तीव्रता क्या है, ये आपका सदिश राशि है। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब है। जो जो बच्चे ऑप्शन इसका सी चूज कर रहे हैं उनका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। ओके, अच्छी तरह से याद रखना, सदिश राशि क्या है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जाए कौन सदिश है तो याद रखना विद्युत तीव्रता क्या आपका सदिश है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर प्रश्न क्या है, आ, सम जो है विभवी तल जो है और विद्युत बल रेखा एक दूसरे को क्या करती है। चलिए आंसर लगाओ। देखिए समविभवित तल और विद्युत बल रेखा एक दूसरे को क्या करती है, कितने पे काटती है, जीरो डिग्री पर या नब्बे डिग्री या नहीं काटती है, ये किसी भी कोण पर जो है काट सकती है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। यह जो है ना अच्छी तरह से याद एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछा जाता है, ये नब्बे डिग्री पर काटती है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बीस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, जब जब देखिए बात हुई उच्च ऊर्जा की जो है यूवी फोटोन है ना, यूवी फोटोन जो है किसी विद्युत क्षेत्र में जो है प्रवेश करता है तो क्या होगा, तो आपका त्वरित होगा या अवदित हो जाएगा या अविचलित हो जाएगा या कोई नहीं की बात हो रही है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, ये जो होगा ये आपका क्या हो जाएगा, अविचलित हो जाएगा। जो भी बच्चे ऑप्शन सी इसका चूज किया उनका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में क्वेश्चन टाइप करने में बहुत मेहनत लगता है, ठीक है। देखो आज समय ही नहीं मिला, आपको हम बता देता हूँ सही सही बात, आज टाइम ही नहीं मिल पाया हमें, ना ही आज हो, आज नाइन पी एम में भी क्लास नहीं होगा, ना ही एट पी एम में, क्योंकि आज फिजिक्स का जो है ना पूरे एनसीईआरटी से क्वेश्चन खोज के लाया हूँ, ठीक है। ये आपका मॉडल पेपर जो है, ठीक है, ये पूरा जो है ना एनसीईआरटी बुक से निचोड़ लाया हूँ, इसलिए जो है ना आज टाइम लग गया पूरा बुक से एकदम एनालिसिस करके क्वेश्चन निकालने में, इसलिए आज इंग्लिश मीडियम टाइपिंग करने का समय नहीं मिला। इसके लिए क्या कर सकते हैं ना, बहुत मेहनत लग गया। चलिए क्वेश्चन में ये टेन पूछा, ये देखिए ये Bihar Board का मॉडल पेपर पहले बता दो ना, ये हमने खुद तैयार किया हूं, जो कि 2023 वाले छात्र के लिए देखना अति आवश्यक है। देखिए बात हो रही क्या, गोलीय खोल, गोलीय खोल के अंदर जो है विद्युत तीव्रता क्या होती है, गोलीय खोल के अंदर जो विद्युत तीव्रता होती है पूछा जा रहा है क्या होती है, यह होती है आपका शून्य होती है। क्या होती है, शून्य होती है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में ग्यारह है, साबुन के एक बुलबुले को जो है ना आविष्ट करने पर जो उसकी त्रिज्या क्या होती है, बढ़ती है या घटती है या अपरिवर्तित रहती है या आपका शून्य हो जाती है। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, तो साबुन के अगर एक बुलबुले को अगर आवेशित करने पर जो उसकी जो त्रिज्या हो जाएगी या पूछा जा रहा है क्या हो जाती है, ये आपका इंक्रीज होती है यानी बढ़ती है। ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में बारह देखिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट मापा जाता है। अब बताओ जरा इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी ईवी, ध्यान दीजिएगा एग्जाम में ऐसे प्रश्न दे देगा, ईवी ऐसे दे देगा तो आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है, क्या मापा जाता है, आवेश मापा जाता है या विभवांतर मापा जाता है या धारा मापा जाता है या ऊर्जा मापा जाता है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, इसके द्वारा एनर्जी को मापा जाता है यानी ऊर्जा को मापा जाता है। तो ऑप्शन क्या होगा, डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही राइट आंसर होगा, अच्छी तरह से याद रखना।
ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में तेरह है, किसी संधारित्र की जो है धारिता का मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है, या न्यूटन हो जाएगा, या फेराडे हो जाएगा, या एम्पियर हो जाएगा। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। तो किसी संधारित्र की धारिता की बात हो रही है और इसका जो मात्रक होगा यह पूछा जा रहा है क्या होता है? इसका मात्रक फेराडे होता है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही उत्तर है फेराडे, जिसे एफ से सूचित करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, चौदह नंबर स्क्रीन पे आ चुका है। अब जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ, जल्दी से जल्दी आंसर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ फटाफट। चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब आंसर लगाओ। सभी स्टूडेंट आंसर लगाते चलिए, बिल्कुल देरी नहीं करना और शेयर भी आप लोग कीजिए ज्यादा से ज्यादा। ओके चलिए जल्दी से जल्दी आइए सभी बच्चे, सॉरी आइए बोला, आंसर लगाते चलिए, बिल्कुल देरी नहीं करना है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को, ताकि जो जो बच्चे है ना 2023 परीक्षा में एकदम चाहते बहुकाल मचाना, और जो जो स्टूडेंट अभी तक लाइक बटन नहीं दबाएं तो जल्दी से जल्दी लाइक भी कर लीजिए, ठीक है। जितने स्टूडेंट हैं सभी बच्चे जो है ना लाइक जरूर कर लीजिए, जो जो बच्चे अभी तक नहीं किए, ईमानदारी से आपको क्लास करना है, ठीक है, ईमानदारी से। ओके चलिए आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब आंसर लगाओ जल्दी से जल्दी। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। चलिए बहुत ही सुंदर और सटीक आंसर दिए सभी के सभी बच्चे। देखिए प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन समझने का जरूरत है आप सभी छात्र को। बहुत सारे बच्चे करेक्ट आंसर दिए, लेकिन बहुत का गलत भी आंसर आ रहा है। खैर कोई नहीं, अभी से आपको अच्छी तरह से याद रखना। देखिए बात हो रही क्या, समानांतर प्लेट और संधारित्र में जब वायु के स्थान पर क्या हो, उच्च जो है प्रवैद्युत होता है, तब यह क्या होगा, ये आपका क्या करेगी, तब ये आपका आ, क्या करेगी, यह बढ़ती है, ये ना ही घटती है। तो ऑप्शन क्या होगा, ए इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में सोलह पूछा जा रहा है क्या, आ, वन ग्राफ जनरेटर की बात हो रही है ना। वन ग्राफ जो है, वन ग्राफ हिंदी में भी लिख देता हूं, वन ग्राफ, ठीक है। वन ग्राफ जनरेटर जो है एक ऐसा मशीन है जिससे उत्पन्न होता है, जिससे उत्पन्न क्या होता है, उच्च धारा उत्पन्न होता है, या उच्च वोल्टता उत्पन्न होता है, या उच्च धारा तथा उच्च वोल्टता दोनों होगा, या केवल अल्प धारा तथा वोल्टता होगा। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, तो जो जो बच्चे ऑप्शन क्या चूज करें, सोलह का ऑप्शन बीस का चूज किया, उनका बिल्कुल सही जवाब है। ये आपका क्या होगा, हाई वोल्टेज यानी उच्च वोल्टता जो है यह उत्पन्न करता है, तो ऑप्शन क्या होगा, बीस क्वेश्चन का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में सत्रह पूछा जाए क्या, किसी माध्यम की जो अपेक्षित जो विद्युतशीलता जो है हमेशा बड़ा होता है, हमेशा ये पूछा है किससे बड़ा होता है, हमेशा ये आपका एक से बड़ा होता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में अठारह, अठारह में प्रश्न देखिए, आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, अब आंसर लगाओ।
देखिए बात हो रही क्या, एक जो है ना डायइलेक्ट्रिक जो है माध्यम के अणु का जो है द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है, तो इसे क्या कहते हैं? अगर द्विध्रुव आघूर्ण अगर जो है ना पूछा जाए शून्य होता है तो इसे क्या कहते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, बताइए जरा, इसे कहते हैं अध्रुवीय कहते हैं। क्या कहते हैं? अध्रुवीय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बीस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन उन्नीस है क्या, एक विद्युत परिपथ में एक बिंदु पर जो है मिलने वाली जो है आ, सभी धाराओं का या धाराओं या सभी धाराओं का बीजगणितीय योग पूछा जा रहा है, क्या होता है? इसका बीजगणितीय योग जो होता है आपका शून्य होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी नंबर प्रश्न देखिए आंसर होगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। बात हो रही क्या व्हीटस्टोन ब्रिज को जो है ना मापने में पूछा जाए व्यवहार किया जाता है, इसमें व्यवहार क्या किया जाता है बताओ जरा। आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जरा, अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। इसमें जो व्यवहार किया जाता है उच्च प्रतिरोध और निम्न प्रतिरोध दोनों व्यवहार किया जाता है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन में इक्कीस है, सेल का जो विद्युत वाहक बल जो है मापा जाता है, सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है, लेकिन किससे मापा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है, दिया जरा है। यह जो मापा जाता है यह विभव मापी के द्वारा मापा जाता है, अच्छी तरह से याद रखना। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है, अच्छी तरह से याद रखना। यानी सेल का जो विद्युत वाहक बल जो है ये किससे मापा जाता है? तो विभव मापी के द्वारा। अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न देखिए, अगर किसी अगर किसी जो है विद्युत क्षेत्र में जो तीव्रता ई है तो इसमें पूछा जा रहा है क्या विद्युत स्थिति जो ऊर्जा जो है धनत्व जो है समानुपाती होता है, ये पूछा जा रहा है क्या स्थितिक जो है ना ऊर्जा धनत्व समानुपाती होगा, किसके समानुपातिक होता है? ये आपका ई स्क्वायर के समानुपातिक होगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन बहुत ही खास है, अब आंसर लगाओ। यानी के डब्ल्यू एच की बात हो, यानी किलोवाट घंटा जो है ना ये पूछा जा रहा है मात्रक है, ये पूछा जा रहा है किसका मात्रक है? आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा? तो किलोवाट घंटा मात्रक होता है एनर्जी का, ऊर्जा का हो जाएगा। ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा? विभवांतर को जो है पूछा जा रहा है क्या स्थिर रखते हुए जो है किसी किसी जो है विद्युत परिपथ के जो है प्रतिरोध को जो आधा करने पर उत्पन्न होगा, आधा करने पर पूछा जाए उत्पन्न क्या होगा? यह आपका दोगुना उत्पन्न होगा। ऑप्शन बी यहाँ से आप लोग देख ही लिए हो, सबका करेक्ट आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी फाइव है, किसी पूछा जाए विद्युत बल्ब को जो है ना बल्ब के जो धारा को अगर एक परसेंट से जो है बढ़ाने पर उसकी शक्ति जो है बढ़ती है, अगर एक परसेंट बढ़ाएंगे तो उसकी शक्ति यानी उसकी जो पावर होगी वह कितनी बढ़ेगी? उसका पावर आपका दो परसेंट बढ़ेगी। कितना बढ़ेगी? दो परसेंट। आंसर हो जाएगा option number A. Next question की बात करें वाट बराबर होता है, बताओ वाट जो है ये बराबर होता है, लेकिन किसके बराबर होता है? आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है ये बराबर होता है वोल्ट इंटू एम्पियर के बराबर होगा। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन।
चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिए, आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदलने वाले जो है ना परिपथ के गुण को कहा जाता है। देखो बात हो विद्युत ऊर्जा को जो ऊष्मा ऊर्जा, ऊष्मा ऊर्जा बदलने वाले परिपथ के गुण को पूछा जाए कहा जाता है। पूछा जाए क्या कहा जाता है, आपके पास चार ऑप्शन दिया जा रहा है। इसे रेसिस्टेंस यानी प्रतिरोध कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, एम्पियर घंटा मात्रक होता है। देखिए बयालीस ही क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, बहुत कम प्रश्न बच रहा है, फटाफट कर लीजिए। एंड उसके बाद क्लास आज कमी, आज उसके बाद नेक्स्ट क्लास अभी आपका नहीं होगा, नाइन पी एम वाला भी क्लास नहीं होगा, आज छुट्टी है, ठीक है। चलिए आंसर को एम्पियर घंटा मात्रक है, क्योंकि अपन जो है ना थोड़ा सा टाइम टेबल बना रहा हूँ, कैसे क्लास लेना, कैसे जो है ना स्ट्रेटजी रहेगा आपकी 2023 परीक्षा, कैसे आपका जो है ना सभी विषय का फुल कंटेंट कैसे मिल पाएगा, कैसे क्या करना है, थोड़ा सा इसके बारे में जो है ना थोड़ा सोचना है, थोड़ा सा टाइम हमें इसके लिए लगेगा, ठीक है। इसके लिए थोड़ा सा इस क्लास के बाद आपको छुट्टी है। चलिए एम्पियर घंटा मात्रक है, आप लोग भी थोड़ा सा रेस्ट कर लीजिए। एम्पियर घंटा मात्रक है, किसका मात्रक होता है, आवेश का मात्रक होता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में 29 पूछा जाए क्या कूलाम बराबर होता है, कूलाम किसके बराबर होता है, ये एम्पियर इंटू सेकेंड के बराबर होगा, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में थर्टी देखिए आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। एम्पियर घंटा जो है ना एक मात्रक है, ये पूछा जाए किसका मात्रक है, एम्पियर जो एम्पियर लिखा है एम्पियर है, ठीक है। एम्पियर घंटा पूछा एक मात्रक है, बताओ किसका मात्रक होगा, आपके पास चार ऑप्शन दिया गया। ये जो है ना संचायक सेल की जो है धारिता का मात्रक है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात की, क्वेश्चन में थर्टी वन देखिए आंसर को इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न देखिए फटाफट आंसर लगाओ। एक फ्राइडे बराबर होता है, एक फैराडे जो है ना ये बराबर होता है, आपको हमने बताया था एक जो फैराडे होता है ये आपका छियानवे पांच सौ कुलाम के इक्वल होता है, ठीक है। थर्टी वन का सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। अच्छी तरह से याद रखना, एक फैराडे बराबर होता है छियानवे पांच सौ कुलाम के। अगले क्वेश्चन की बात करें, तीन तार को समान, सेम क्वेश्चन एक नंबर वाला क्वेश्चन है, है ना। आपको जस्ट हमने आपको सॉल्यूशन किया था तो आंसर क्या निकला था, एक ओम। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। आपको जब भी इस प्रकार प्रश्न आएगा तो आपको उतना फॉर्मूला नहीं लिखना है। देखो तीन तार की बात हो रही है और पर सबके लिए प्रतिरोध तीन है, तो एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन, सिंपल सा लो इतना। एग्जाम में ज्यादा आपको जो है ना कैलकुलेशन करने, ये तो मुजवानी भी आप लोग मार सकते हो, तो आंसर ऑप्शन ए। देखिए विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम को कहा जाता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम को पूछा जाए कहा जाता है, इस नियम को कहा क्या जाता है, चार ऑप्शन पर दिया जा रहा है। इस नियम को कहा जाता है फैराडे का नियम, क्या कहता है, फैराडे नियम, फैराडे का नियम कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ओके अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस में प्रश्न देखिए, लेंस का नियम जो किस संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। चलिए लेंस का नियम, लेंस लॉ जो है पूछा किस संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है, आवेश के संरक्षण सिद्धांत पे काम करता है, या ऊर्जा के संरक्षण सिद्धांत पे काम करता है, या द्रव्यमान के संरक्षण सिद्धांत पे काम करता है, या संवेग के संरक्षण सिद्धांत पे काम करता है। चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। अब आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, ये जो काम करता है ये ऊर्जा के संरक्षण सिद्धांत पे काम करता है, तो ऑप्शन क्या होगा बी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में पैंतीस है, प्रेरणा कुंडली जो है ये पूछा जा रहा है क्या द्वारा प्राप्त किया जाता है। चलिए आंसर लगाओ। इंडक्शन कॉइल द्वारा क्या प्राप्त किया जाता है? चार ऑप्शन यहाँ पर दिए जा रहे हैं। अब आंसर को इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इसके द्वारा प्राप्त किया जाता है अधिक वोल्टेज। क्या होता है? इसके द्वारा जो प्राप्त किया जाता है अधिक वोल्टेज प्राप्त किया जाता है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या, प्रकाश, प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज पूछा जा रहा है सर्वप्रथम की थी, लेकिन पूछा जाए किसने की थी, तो इसकी खोज लेना, लेनार्क ने की थी। किसने की थी? लेनार्क ने। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अच्छी तरह से याद रखना। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज सर्वप्रथम किसने की? लेनार्क ने। ओके, चलिए बहुत ही शानदार जबरदस्त आंसर दे दे, और जितने स्टूडेंट हैं सभी के सभी बच्चे लाइक जरूर कर लीजिए, ईमानदारी से लाइक करो, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करें थर्टी सेवन में प्रश्न है, परमाणु का आकार होता है लगभग, देखो परमाणु की बात हो रही है और इसका जो आकार होता है ये बहुत ही ज्यादा छोटा है, यानी दस पेपर माइनस दस मीटर होता है, जो कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और जो जो बच्चे ऑप्शन इसका सी चूज करें वो समझ लीजिए गजब की तैयारी का लेवल है, एकदम जबरदस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें थर्टी एट, अब थर्टी एट नंबर क्वेश्चन सभी बच्चे आंसर को बस अब इसके बाद जो है ना बयालीस क्वेश्चन पे ही क्लास समाप्त होगा, और उसके बाद आराम से आप लोग रेस्ट कीजिए, जबरदस्त तरीके से तैयारी में जो है ना लगे रहिए, बिल्कुल भी जो है ना आ, मिस नहीं करना क्लास, ठीक है। चलिए प्रश्न देखिए, आंसर को इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हुआ, जल्दी से जल्दी क्वेश्चन देखो और आंसर लगाने का कोशिश कीजिए फटाफट, और सभी बच्चे शेयर भी कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। चलिए प्रश्न देखिए, अब जल्दी जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। वाह क्या बात है, आप लोगों ने क्वेश्चन देखते के साथ क्या गजब का कमाल का आंसर दिया, दिल तो खुश हो गया। देखिए बात हो रही क्या, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है बताओ जरा। प्रश्न पूछा जा रहा है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की बात हो रही है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की जो है लाइमन श्रेणी में क्या पड़ती है, अवरक्त क्षेत्र में पड़ती है या दृश्य प्रकाश क्षेत्र में या प्रवैज्ञानिक क्षेत्र में, या इनमें से कोई नहीं की बात हो रही है। और जो जो बच्चे ऑप्शन का क्या चूज किए, थर्टी एट का ऑप्शन का क्या चूज किया, ऑप्शन सी चूज किया, उनका बिल्कुल सही उत्तर है प्रवैज्ञानिक क्षेत्र में। यानी जो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की जो लाइमन श्रेणी पड़ती है ये आपका प्रवैज्ञानिक क्षेत्र में पड़ती है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें उनचालीस में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, एक एएमयू जो है इसकी कुल ऊर्जा कितनी होती है। हमने आपको पहले भी क्लास में बताया था एक एएमयू जो होता है, आ, एक एएमयू जो है ना ये आपका कितना होता है नौ सौ इकतीस मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। नौ सौ इकतीस जो है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है कुल ऊर्जा होती है। आंसर की अगर बात की जाए तो ऑप्शन क्या होगा, डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए चालीस नंबर प्रश्न देखिए, वीएचएफ तथा यूएचएफ जो सिग्नल, सिग्नल संचार में जो है इसके पूछा जाए किस विधि में ये प्रयुक्त होते हैं। देखिए बात तो है क्या, वीएचएफ और यूएचएफ की बात हो रही है, ठीक है। अब वीएचएफ और यूएचएफ जो है ना ये पूछा जाए सिग्नल प्रचार, सिग्नल जो है संचार किस विधि में, कौन सी विधि में प्रयुक्त होते हैं, ये जो प्रयुक्त होते हैं ये आपका अंतरिक्ष जो है संचार विधि में प्रयुक्त होते हैं। तो ऑप्शन क्या होगा, सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और जो जो बच्चे ऑप्शन इसका सी चूज।